जाहिन बोंधुरा डिफेंश द्रीम यूट्टूब चैनल आमें तोमात्या सकोल के साकते जानाई बोंधुरा अगनिपद इंडियान नेभी भरती तोमातर किन्तो ओफिस्याल डेट जारी कोरे दिये छे अर्थात बोंधुरा तोमरा जाना अगनिपद इंडियान आर्मी इंडियान एर फोर्से बोंग इंडियान नेभी तोमातर किन्तो इंडियान आर्मी इंडियान नेभी तोमातर किन्तो इंडियान आर्मी ओफिस्याल डेट आमी तोमातर किन्तो ओफिस्याल डेट आमी तोमातर यह भूंग तुमादर अपलाय लार्श्ड डेट यह चलाओ बोंधरा εκहाने तुमाँ अगेर थेके को में चेंज देगी ना औरताथ आगेर भोर्ती्टि थेके यह भूर्ती थे तुमादर को में चेंज हो यह चेंज होई चैकी ना किछो कारण मुद्रा आज केरे वीडियो अते आमीं तुमा तर के बोल बोना तुमा दे स्ताथे इंडियान ने भी चीप जीनिस हैर आछेन तिनी तुमा तर के किन्त आज केरे वीडियोर मादने भालो कोरे बुजिये देवेन एखाने तुमादेर eligibility condition तुमादेर कोभे एखाने एपलाई होच्छे एपलाई लाक्ट एट एचाड़ो तुमादेर एखाने eligibility condition जा आचे इचेन everything बंधरा तुमारा किन्तु भालो होगे जानते परवे तुमारा एक टुमादेर नाकर तुमारा भीरोटा अबस से complete दखो इवंग बंधरा तुमारा उजदी एरोकों लेटेस्ट अपडेट गूलो सब देगा आगे पेते जाओ चैनल डा बंधरा तुमारा किन्त अबस से subscribe कर रहो तो चलो भूंधरा देरीनाकर आजगे री फिरोटा सुरू कर रहा जाट गूड़ा अप्रून लेडिज जन्टमेन सबसे पहले तो स्लाइड पीस सबसे पहले तो मैं आपको अबगत कराता हूँ कि हमारी जो रिकूटमेंट टाइम लाइन्स हैं जो हमने डिसाइड की हैं आपके सामने आपके स्लाइड में हमारा जो रिकूटमेंट केलेंडर है वो हमने 25 जून डिसाइड किया था बट ये कल शुरू हो जाएगा अभी पर चला कि हमारी जो एक फाइल अप्रूव होनी ती हो गई है तो ये कल हम शुरू करने के अपना काम जो है उसके बाद ऑन-लाइन रेजिस्ट्रेशन होगा फर्स जुलाइ अनवर्ड्स जैसा कि अडिशन सेकेर्टरी सामने बताया था अभी कि कोई बदलाव नहीं है अभी जग जो भी रेक्रूट्मेंट प्रोसेजर अभी तक हो रही है पिछले कई सालों में वही इस बार भी होंगी तो जो मैं आपको बता रहे हैं उसमें कुछ भी नए नहीं है हम वही उतना ही टाइम ले रहे हैं कि हरवाल लेते थे इस बार थोड़ा से हम जल्दी कर रहे हैं क्योंकि हमें जल्द से जल्द अगनीवीर को लाना है अपने ट्रेनिंग इस्टेलिश्मेंट चिलका में और आप लास्ट लाइन देखेंगे तो वहां पर उनका मेडिकल होगा और जो सेलेक्ट हो जाएंगे मेडिकल में तो फर्स्ट लॉड अफ अगनीवीर हमारे जो बेसिक ट्रेनिंग इस्टेलिश्मेंट है आइनेश चिलका और इसा में वहां पर अपनी ओर ट्रेनिंग शुरू कर देंगे तो यह हमारा अभी तक का विजन है और इसको हम मैं मानता हूँ कि इसको हम पूरी तरह से जितनी टाइम लाइन्स हैं उसको पूरा करेंगे परसों से आज की बीच में मैं आपको एक दो इसको बंद कर दीजे यह तो चलने दीजे ठीक है जो लोग देख रहे हैं बहार टीवी में परसों से लेके आज की बीच में एक दो नई जो डेवलेमेंट्स हुई हैं एक तो है कि हमारी मिनिस्ट्री अफ शिपिंग और डीजी शिपिंग के साथ कई महीनों से बात चल रही थी और येस्टरडे कल ही डीजी शिपिंग ने अपना एक डीजी येस ओडर जिसको कहते हैं 16 of 2022 उसको इशू किया है वो केवल अगनी वीर के लिए है कि चार साल के टेनिंग के बाद जब अगनी वीर बहार निकलेंगे तो वो किस किस ट्रेड में सीधे मर्चेट नेवी में जा सकते हैं डारेक्ट उनने कई सारे प्राधान दे रखे हैं ये अलड़ी मीडिया में है ये सोशल मीडिया में घूम रहा है ये डीजेस ओडर तो आइम शोर जो हमारे फ्यूचर अगनी वीर से हैं नेवी के उसको भी शायद पढ़ रहे होंगे अपनी तयारी के साथ करने के लिए इसके साथ ही डीजेस शिपिंग ने एक डीजेस ओडर 17 ओफ 22 भी कल इशू किया है मेरी और डीजेस शिपिंग की मुलकात हुई थी कल और वहीं पे हमने अपना मेमरान अफ अंडर्स्टेंडिंग भी एक साइन किया है जिसके तहत भारती नौसेना और शिपिंग मिनिस्ट्री बट लाज़ी डीजी शिपिंग विल वर क्लोजली दोनों एक साथ काम करेंगे और कई सालों से जो हमारी एक बात अटकी थी वो कल पूरी हो चुकी है जिससे की नौट अगनी वीर्स बट बाकी नौसेना के अधिकारी और सेलर्स जब वो नौसेना छोड़ेंगे तो वो भी उनकी जो पूरी सी सर्विस है और उनकी जो ट्रेनिंग है वो पूरी काउंट की जाएगी और वो सीधे मर्चेंड निवी में अपनी नौकरी कर सकते हैं तो यह बहुत बड़ा कल काम हुआ है कल अच्छा दिन तर शायद मंडे और यह वरी हैपी दाट दी मिनिस्ट्र शिपिंग और डीजी शिपिंग अज डीजी शिपिंग अज मेड़ देस हैपन अब मैं आता हूं अपरेशनल एफेक्टिमनेस की तरफ कई जगे मैंने सुना जैसे की बागी सर्विसन में सुना होगा की अगनी वीर्स के आने से हमारी ऑपरेशनल एफेक्टिमनेस काम हो जाएगी देखे हमारी नौसेना का जो विजन है हुआ है इसमें कोई बदलाव नहीं है और जैसा की अब एर मार्सल सूरच जहां ने बोला कॉमबैट रेडिनेस, कॉमबैट प्रेपेडनेस, कॉमबैट एफिशेंसी एस फार अज नौसेना इस कंसर्ण नौन नगोशेवल तो हम लोग अगनी वीर्स को लेंगे उनकी ऐसी ट्रेनिंग करेंगे जिसको हम कहते हैं drill to skill उनको जो अगले 3-4 साल में जो करना है उसमें अच्छी ट्रेनिंग करेंगे पहले bootcamp ट्रेनिंग करेंगे चिलका में फिर उनको समुदर में ले जाएंगे वहाँ पर उनको आगध कराएंगे environment से क्योंकि जैसे आपको पता है मैं भी एक landlock state से आया हूँ पहली बार मैंने समुंदर देखा जब मैं ट्रेनिंग के लिए गया था ऐसे बहुत सारे अंग्री भी राएंगी जो उन्हें कभी समुंदर ही नहीं देखा होगा तो उनको हम समुंदर में ले जाएंगे और उसके बाद उनकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग होगी जो कि चार से छे मेंने के बीच में वह हम डिसाइड कर रहे हैं अभी जिसमें उनको ये सिखाए जायागा कि अगले तीन साल तक वह क्या काम करने वाले है ये पूरा जो मसला है ये अभी हम लोग इसके उपर काम कर रहे हैं लेकिन जब पहला अगनिवीर 21 नौमबर को चिलका में रिपोर्ट करेगा तो हमारे पास सब इनके सब के आंसर रहेंगे तुम्रा रिप्लाइग पेजाबे तो चलो बंत्रा दाखव चाबार पर रिवीडो ते नुतुन कोन अपडेटेस सते जाहिन बंदे मातरम